दिल्ली के उपराज्यपाल की नियुक्ति विनय कुमार सक्सेना के रूप में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा किया गया। तो दोस्तों, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा दिल्ली के नए उपराज्यपाल की नियुक्ति किया गया है और विनय कुमार सक्सेना दिल्ली के नए उप उपराज्यपाल बनाए गए। तो ये दिल्ली के नए एलजी यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर बने। तो ये एक नया इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है, आप लोगों को ध्यान रखना है। तो इनके बारे में हम लोग कुछ जानकारी को देखते हैं। तो विनय कुमार सक्सेना पूर्व उपराज्यपाल अनिल बैजल का स्थान लेंगे, जिन्होंने पिछले सप्ताह ही निजी कारणों से इस्तीफा दिया था। तो दोस्तों, ये जो है विनय कुमार सक्सेना, ये पूर्व उपराज्यपाल अनिल बैजल का स्थान लेंगे, जिन्होंने पिछले ही सप्ताह इस्तीफा दिया था। विनय कुमार सक्सेना वर्तमान में खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग के अध्यक्ष हैं। तो ये खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग के अध्यक्ष हैं विनय कुमार सक्सेना वर्तमान में, लेकिन इनकी नियुक्ति हो गई है दिल्ली के नए एलजी यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर, या हम लोग कह सकते हैं कि दिल्ली के उपराज्यपाल के रूप में। दोस्तों, इनके बारे में थोड़ी जानकारी को देख लेते हैं। तो विनय कुमार सक्सेना का जन्म 23 मार्च उन्नीस को उत्तर प्रदेश में हुआ था। तो इनका जो जन्म हुआ था वह 23 मार्च उन्नीस उत्तर प्रदेश में हुआ था और ये कानपुर विश्वविद्यालय के पूर्व छात्र भी रह चुके हैं। तो ये कानपुर यूनिवर्सिटी के भी स्टूडेंट रह चुके हैं। दोस्तों, 27 अक्टूबर 2015 में खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग के अध्यक्ष बनाए गए थे। तो ये जो है विनय कुमार सक्सेना, इनको खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग के अध्यक्ष बनाया गया था 27 अक्टूबर 2015 में, 27 अक्टूबर 2015 में ये खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग के अध्यक्ष बने थे। दोस्तों, यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा दिल्ली के बारे में जो जा, जानकारी को देखते हैं तो यह जो पद है यानी कि उपराज्यपाल का यानी कि एलजी का, वह पद केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली का एक संवैधानिक हेड होता है। तो ये जो एलजी होते हैं वो दिल्ली के एक संवैधानिक हेड होते हैं। और वर्तमान में अगर बात करते हैं दिल्ली का मुख्यमंत्री कौन है, तो दिल्ली के जो मुख्यमंत्री हैं वह हैं अरविंद केजरीवाल, जो कि आम आदमी पार्टी के नेता भी हैं। तो इन्हीं की अभी सरकार है केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली में। तो यहाँ पर हम लोग को इम्पोर्टेंट जो जानकारी वह है कि विनय कुमार सक्सेना दिल्ली के नए उपराज्यपाल बन गए हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर या तो फिर एलजी जो बने हैं वो है विनय कुमार सक्सेना। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है और इन्होंने ही पूर्व उपराज्यपाल अनिल बैजल का स्थान लिया है।